नमस्कर दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मा रोक्स की यूट्यूब बेजिक इसने चनल में आज की उडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टेडी करेंगे नर्व पेन की सभी दवायू के बारे में तो हम सिखेंगे डिटेल में और जानेंगे अलग-अलग टॉपिक्स को जैसे कि ये प्रॉब्लेम के बारे में बेजिक हम सिखेंगे फिर उसको सिम्टम्स हो गिरा क्या होते हैं कोजिस क्या है डाइग्नोसिस कैसे हो सकता है ट्रीटमेंट के क्या अलग-अलग उप्संस अविलेबल है और कौन से मेडिसिन उसके इंदर यूज होती है तो डिटे आपको डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगी तब आते हैं टॉपिक प्योर समझते हैं नर्व पेइन के दावायों के बारे में तो सबसे पहले बेजिक समझ ले आप ये प्रॉब्लेम के बारे में तो इसमें स्पेसल ही क्या होता है कि जो आपकी नियूरॉन से होती ह है और नसों में दर्द भी हम उसको कहते हैं तो यह रुग उसके बारे में बेजिक अब जान लेते हैं उसके सिम्टम्स क्या होते तो सबसे पहला सिंटम्स यह है कि कंटिनियोस आपको जिए वो दर्द होता है कि परसं जिए वो टॉलरेट भी नहीं कर पता कि जिसको ये प आपको फिलोता है यह भी एक symptom है यहां अरुपेन का त्रीक जो तरह पालो होताँ है आपको फिल पर चुब पूपने से जैसे दर्द होता है एसा आपको कई बार पिर लॉइस जोता है चाती है आप बात थे कि उसके reasons वगेरा का है, तो सबसे पहला जो reason है, वो है आपकी जो neurons है, वो damage होना या फिर वो weak होना, तो neurons कई बार कमजोर होने लगती है, कि जिसके करण ये neuropathy के problems देखने को मिलते हैं, और ये सबसे बड़ा reason है ये problem होने के लिए कि आपकी नसे जो है, वो कमजोर होने ल nutrients नहीं मिल पाता, और जिसके करण क्या होता है, वो neurons जो damage होती, बिकोज जो हमारा blood है, वो अलग-अलग nutrients as well as hormones से, oxygen और CO2 वगेरा का जो circulation करता है, इसी के थरो neurons जो healthy रहती है, कि neurons को जो healthiness के लिए जो अलग-अलग nutrients चाहिए, वो blood flow के थरो ही मिलते हैं, पर अगर मानलो blood flow ही diabetes के अंदर, कि diabetes के अंदर जो निरोपिथी का जो problem जो होता है, neurons damage होने लगते हैं, अगर कोई person काफी ज़्यादा alcohol consumption करता है, तो उनमें भी ये symptom देखने को मिलते हैं, नर्व पेन के, फिर आपको brain या फिर spinal को injury हुई है, तो उसके करण भी nerve pain का problem हो सकता है, कि मानलो को spinal cord में injury हुई, brain में कोई injury हुई है, तो भी ये problem हो सकती है, फिर अभी जैसे हमने देखा कि जो nerve cell होता है, वहाँ तक proper blood नहीं पहुझ रहा, blood vessel damage हुई है, या फिर blood अच्छे से वहाँ पे नहीं पहुझता है, तो उसके करण जो हमारी neurons भी जो हो damage होने लगती है, फिर एक और major reason र भी ये problem होती, बिकोज ये तीनों vitamin C से है कि neurons की healthiness के लिए ज़रूरी है, तो अगर ये vitamin C आपके सरीर में नहीं रहेंगे, तो neurons की healthiness नहीं रहती है, और वो धीरे धीरे जो हो कम जोर होने लगती है, और neuropathy के symptoms develop होते हैं, उसी तरह से आपके सरीर के अंदर nutrition की कमी है, अच् diagnosis के तो जो नसों में दर्द होता है, उसका निदान कैसे हो सकता है, तो निदान में जो सबसे पहला option है, वो है patient के medical history चेक करना, कि past में कौन से problem होए थे, कौन से दवा या use की थी, तो अच्छे से patient counseling करना जरूरी है, second यहाँ पे physical examination करके चेक करना जरूरी है कि कहा पे कौन स इस तरह sign and symptoms के basis के उपर भी diagnosis जो है, वो यह problem का हो सकता है, next option यहाँ पे यह बनता है कि जो neuropathy का एक problem जो है, वो diabetes भी है, तो patient का sugar level चेक करना जरूरी है, तो blood sugar चेक करो, as well as urine test भी चेक करो, कि जिससे एक proper आप diagnosis जो हो कर पाते हैं, फिर next option बनता है, जो amazing test का कि जिसके अंद detail diagnosis आपको पता चलती है कि कहाँ पर कोई injury हुई है, तो वो CT scan या फिर MRI से जो हो पता चलता है, तब बात है treatment कि treatment कैसे हम कर सकते हैं, कौन से अलग-अलग options हमारे पास available है, इसके इलाज के लिए, तो अलग-अलग options है, जैसे कि alopathy में भी उसके options है, herbals भी आप ले सकते हैं, और vitamin supplements जरूरी है इसके अंदर लेना, तो उसके अलग-अलग options हम देखें, तो यहाँ पे सबसे पहले आप options समझ लो, फिर कैसे prescribe करते हैं, वो जो मैं आपको समझाता हूँ, तो सबसे पहले यहाँ पे option जरूरी है, वो है medicines के अंदर, neurons की healthiness के लिए जो दवाई आ दिया, ज पाफी जरूरी बनता है, तो यह एक option है, vitamins के अंदर, कि जिसके अंदर vitamin B12 है, मैं को बोला माइन प्रेजंट है, दूसरे vitamins प्रेजंट है, आलफा लिन पोई कैसीड जी वो प्रेजंट है, तो एक capsule जो पर डे के इसाब से इसको लेना होता है, फिर दूसरा option आपके पास यह बनता है, यह नियूरोबियन फॉर्ट का, कि जो आपने deficiency जो थी, कि किसी के अंदर B6 के deficiency थी, B1 के deficiency 3, या फिर B12 के deficiency के करन यह problem होता, तो यह problem को solve करेगी यह medication, कि जो एक tablet per day के हिसाब से ली जादी है, इसे में तिसरा option आता है, नियूरोबियन प्लस के tablet का, तो यह भी similar dose स पेशन्ट जो वो यूज़ कर सकते हैं, चौता option हमारे पास हो है, वो है, Opti Neuron Fort के tablet का, पांच वो option हम देखें, तो Max ZLA के जो capsules आते हैं, कि एक capsule per day के हिसाब सो जो पेशन्ट को लेनी होती है, चाटा option हम देखें, तो Neurokind Gold के capsules कर रहते हैं, तो यह भी neurons के healthiness के लिए ज़ जरूरी हैं, साथ वो option हम देखें, तो अगर tablets तो patient ले रहा है, फिर भी जो problem solve नहीं हो रहा, तो week में एक बार यह injection के की options रहते हैं, जैसे कि Neuron Fort का injection, पेशन्ट जो वो week में एक बार जो लगवा सकता है, तो इसका content आप देखें, तो वही सब vitamins से कि जो उनकी deficiency के करन यह problem ह होता है, फिर इसी में दूसरा option बनता है, Neurokind Gold के injection का, तो उसका भी content जो वो same है, तो दोनों में से कोई एक injection जो वो use कर सकते हैं, 9th option हम देखें, तो अब ऐसे medications की जो आपकी नर्व pain को कम करेंगे, अब तक जो 1-8 option वो थे, कि जो nutritions provide करते हैं, ऐसे vitamins provide करते हैं, minerals provide करते हैं, कि जो neurons की healthiness के लिए जरूरी है, अब दर्द कम करने के लिए जो दवाई है, तो उसमें एक प्रेगा बालेन का option रहता, तो यहाँ पे एक combination है, पूरा Resner Plus करके tablet, कि जो इसके अंदर प्रेगा बालेन भी है, नौर्ट रिप्टिलाइन भी है, और methyl कोबालेन में मिलने कि वि reason आपको suit नहीं कर रहा है, कोई side effects हो रही है, तो single भी आते हैं प्रेगा बालेन की tablet 75 mg के strength के अंदर, फिर गाबा पेंटिन का भी यहाँ पे option बनता है, तो यह भी एक काफी अच्छी नर्व पेंड को रोकने वाली दवाई है, जिसके एक tablet दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार जिए वो patient ले सकता है, आगे option हम देखे तो ointment and cream करेते हैं, कि जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा nerve pain हो रहा है, वहाँ पे आप यह लगा सकते हैं, जिसके अंदर आप देखो कि गाबा पेंटिन अवेलिबल है, कीटो प्रोफेन है, कैपसेसीन है, और मिथाल सैल तो ऐसे ingredient है, कि जो analgesic property provide करते है, pain killer के तौर पे काम करते हैं, और ये pain killer ऐसे है, कि जो specially neurons के pain को काम करने के लिए, काफी जरूरी बन दे हैं, इसी में एक और option बनता है, local anesthetics का, क्लिग्नोकेन और प्रिलोकेन जो हो combination में है, तो उसकी cream भी patient जो हो use कर सकता है, अब आगे बा दो या फिर तीन बार, जहाँ पे ज़्यादा pain हो रहा है, वहाँ पे आप लगा सकते हैं, फिर tablets के हम बात करें, herbal and homeopathics के अंदर, तो SBL का ये product काफी अच्छा दा है, कि जिसके content के हम बात करें, तो hypericum perforatum करके आता है, 1x tablets जो उसके आती है, तो उसके एक या फिर दो tablet ज जो patient ले सकते हैं, इसी के ointment का भी option आपके पास रहता है, hypericum का, तो वो भी आप जहाँ पे neurons damage हुई है, वो area में जो एपलाई कर सकते हैं, दो या फिर दिन में तीन बार, फिर backzone का भी ये same content available होता है, तो ये भी जो आप use कर सकते हैं, तब बात आती है कि किस तरह से prescribe के ज medication, कि जो B12, B6 और B1 वगरा vitamins प्रोवेड कर दी है, तो मेक को नर फॉर्ट या फिर neurobian फॉर्ट कोई भी एक option आप use कर सकते हैं, जो हमने 1 से 8 नंबर के options में देखा, फिर एक injection लगवाना जरूरी है per week, कि neurokind gold का injection या फिर neurokind gold के साथ वो suit नहीं हो रहा, तो दूसरा जो हमने देखा, neurobian fort के जो injection है, वो भी जो है, वो वीक में एक बार लगवा सकते हैं, फिर Resner Plus का tablet combination में, या फिर प्रेगा वाले न या फिर Gaba Pantene, जो भी patient को सूट हो, ये एक तीसरा option या पे जरूरी है, और चौथा, कोई एक cream या फिर oint pen, तो इस तरह से proper prescription एक तैयार हो सकता है, नर उपेन को solve करने के लिए, तो यहाँ पर आपको में एक request करूँगा कि जरूर से वीडियो को share करें, अलग-अलग WhatsApp groups के अंदर, वीडियो को like करें, जरूरी comments करें, और जरूर से हमारी channel को जेवाब subscribe करें, तो ऐसे सीखना है, बहुत सारी दववाईों के बारे में, बीमा जाइगी, so good luck and all the best.